Shut up and sit down.
चलिए आइए अब हम लोग एक निबंध पढ़ते हैं जिसका नाम है राष्ट्र के प्रति विद्यार्थियों का कर्तव्य। वर्तमान युग में विद्यार्थी वर्ग की दशा अत्यंत शोचनीय है। अधिकांश विद्यार्थी में कुंठा, निराशा और संत्रास की भावना गहन रूप से विद्यमान है। उनमें न तो विद्या के लिए अनुराग है, न ही समाज और देश के प्रति उत्तरदायित्व की भावना है। देश के अधिकांश विद्यार्थियों में जीवन के शाश्वत मूल्यों के प्रति विद्रोह की भावना है। युवा वर्ग किसी भी देश की प्राण शक्ति होती है। देश का भविष्य इन्हीं पर केंद्रित होता है। परंतु विद्यार्थी वर्ग की वर्तमान स्थिति का आकलन करने पर मन निराशा और शोक से भर उठता है। आज के विद्यार्थी में अपने अभिभावकों और अध्यापकों के प्रति सम्मान का भाव नहीं है। कॉलेज के विद्यार्थी शराब तथा अन्य मादक द्रव्यों का सेवन करना अनिवार्य समझने लगे हैं। पाश्चात्य देशों में तो यह रोग सीमा से अधिक बढ़ चुका है। भारत में भी इस रोग की जड़ें काफ़ी मजबूत हो चुकी हैं। एलएसडी, मैंड्रेक्स, हशीश, स्मैक आदि मादक पदार्थों का सेवन युवा पीढ़ी के लिए साधारण बात हो चुकी है। युवा वर्ग सही दिशा में सोचने की शक्ति से वंचित हो चुका है। नशा करने और ब्लू फिल्म देखने से उनके विचार विकृत हो चुके हैं। किशोरियां अपने युवक मित्रों के साथ रंगरलियां मनाना ही सर्वोपरि कर्तव्य समझने लगी हैं। वर्तमान समय में स्वार्थी नेता भी विद्यार्थी वर्ग को अपनी स्वार्थ पूर्ति का साधन समझते हैं। विद्यार्थियों द्वारा तोड़फोड़ कराना एक साधारण सी बात हो गई है। देश में प्रादेशिकता को अधिक बल दिया जा रहा है। प्रदेश, जाति, धर्म और भाषा के नाम पर विद्यार्थियों से दंगे करवाए जाते हैं। इस प्रकार देश की शक्ति को कमज़ोर किया जा रहा है। देश की अखंडता और एकता पर कुठाराघात किया जा रहा है। देश की इस दूरदर्शापूर्ण स्थिति में विद्यार्थी का राष्ट्र के प्रति गहरा उत्तरदायित्व है। विद्यार्थियों को देश की एकता और अखंडता की रक्षा के लिए आगे आना चाहिए। यदि देश का युवा वर्ग देश की रक्षा को संकल्प कर ले तो कोई भी शक्ति देश को खंडित करने में सफल नहीं हो सकती। विद्यार्थियों को स्वार्थी नेताओं के चुंगल में नहीं फंसना चाहिए। उन्हें मिलकर असामाजिक तत्वों तथा सामाजिक बुराइयों का विरोध करना चाहिए। उन्हें नशाखोरी की प्रवृत्ति त्याग करके भारतीय संस्कृति के प्राचीन मूल्यों की रक्षा करनी चाहिए तथा देश के नवनिर्माण की ओर ध्यान देना चाहिए।
विद्यार्थियों को ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए जिससे देश की छवि विकृत हो। उन्हें अपने देश की मिट्टी स्वर्ग से भी बढ़कर प्रतीत होनी चाहिए। विद्यार्थियों को विद्यार्जन की ओर पूरा ध्यान देना चाहिए। महादेवी वर्मा के शब्दों में, किसी युग का सबसे बड़ा निर्माण उसका विद्यार्थी है। किसी युग का सबसे बड़ा बसंत उसका तारुण्य है, उसकी नई पीढ़ी है। जब वह पराजित होती है तो सब कुछ पराजित होता है। अंत में कहा जा सकता है कि विद्यार्थी वर्ग को राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्य का दृढ़ता से पालन करना चाहिए।